नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। देश में कोरोना के मामले हाल के दिनों में काफ़ी तेजी से बढ़े हैं। रोजाना 4 लाख से ज़्यादा मामले सामने आ रहे हैं। इंडियन प्रीमियर लीग के 14वें सीजन पर भी कोरोना की ज़बरदस्त मार पड़ी है और सीजन के 29 मुकाबलों के बाद तमाम टीमों से कोरोना पॉजिटिव आने की वजह से बीच में ही इसे स्थगित करने का फैसला 4 मई को किया गया। पिछले कुछ दिनों में हालात बिगड़ने की वजह से मुश्किलें काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं। अब इसको लेकर BCCI की काफ़ी आलोचना हो रही है। फैंस लगातार BCCI और खिलाड़ियों की आलोचना कर रहे हैं। BCCI पर कोरोना के मामलों को छिपाने का आरोप भी लग रहा है और BCCI के treasurer Arun Dhumal ने इस पर बयान भी दिया है और बताया कि हमें लगातार कोरोना की स्थिति की जानकारी मिल रही थी, खिलाड़ियों की सुरक्षा की अपडेट मिल रही थी। पहले कोरोना के 2 मामले थे, लेकिन इसके बाद पता चला कि टीम के पदाधिकारी भी संक्रमित हैं। ऐसे में लोगों के स्वास्थ्य और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए बेहतर विकल्प यही था कि टूर्नामेंट को टाल दिया जाए। हमारे लिए खिलाड़ियों की सुरक्षा से बढ़कर कुछ भी मायने नहीं रखता है। धूमल ने कहा, सबसे पहले हमें वरुण चक्रवर्ती के बारे में पता चला। ऐसे में ये जानने के बजाय कि खिलाड़ी कैसे संक्रमित हुआ, सबसे पहले हमने ये सोचना शुरू किया कि कैसे हर टीम को सुरक्षित रखा जाए। ये उस समय हमारे लिए किसी भी सुरक्षा से सबसे ज़्यादा ज़रूरी था। हम हर टीम के संपर्क में थे और लगातार इस पर नज़र बनाए हुए थे। बोर्ड के सचिव जय शाह हमें हालात के बारे में जानकारी दे रहे थे, जिसके बाद हमने तय किया कि अभी आईपीएल को स्थगित कर देना ही सही रहेगा, जिस पर हर कोई राजी हो गया। ये मानने में मुझे कोई गुरेज नहीं है कि हमने एक बेहतर सिस्टम बनाया था, लेकिन कोई भी कोरोना वायरस के बारे में कुछ भी अनुमान नहीं लगा सकता है। BCCI ने कोरोना काल में आईपीएल मैचों के आयोजन के लिए इतने सारे वेन्यू का चयन क्यों किया, इस पर धूमल ने कहा, जब हम इंग्लैंड सीरीज आयोजन करा रहे थे तब सब कुछ सामान्य तौर पर जा रहा था, लिहाजा हमें लगा कि अब समय है कि हर जोन में क्रिकेट की वापसी हो। आगे सीजन के बाकी मैच कब होंगे, इस पर Arun Dhumal ने कुछ भी नहीं कहा। लेकिन आईपीएल चेयरमैन Brijesh Patel का इस पर बयान सामने आया था। उन्होंने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से पहले या टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद इसके आयोजन की बात कही है। अब तो ये आने वाला वक्त ही बताएगा कि इस साल आईपीएल का आयोजन हो पाता है या नहीं, या फिर ये टूर्नामेंट रद्द हो जाएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।